अगर आपके घुटनों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, कंधे में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, कमज़ोरी महसूस होती है, थकान महसूस होती है, खून की कमी है, कैल्शियम की कमी है, कब्ज़ रहती है और बहुत सारी दिक्कतें आपके साथ आती है, साथ ही ठंड लगती है बहुत ज़्यादा, तो ये सारी दिक्कतें आपकी दूर हो जाएंगी जब इस लड्डू को रोज़ाना आप अपनी डाइट में शामिल करेंगे। बहुत ही कमाल के लड्डू हैं और भर भर के कैल्शियम है इन लड्डुओं में।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो मैं ले रही हूँ वो है makhana. और makhana में आप जानते हैं सबसे ज़्यादा कैल्शियम होता है। तो यहाँ पे 100 ग्राम मैंने makhana ले लिया है और आज हम makhana के ही लड्डू बनाने वाले हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा फाइबर होता है, कैल्शियम होता है। तो जिन लोगों के हड्डियों में दर्द रहता है, हड्डियों में तकलीफ़ रहती है, उनके लिए ये लड्डू बहुत कमाल के होने वाले हैं। दूसरी चीज़ जो मैंने यहाँ पे ली है आधा कप सफ़ेद तिल। जो सफ़ेद तिल होता है बहुत ही कमाल का होता है, इसमें भी बहुत सारा कैल्शियम होता है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, गर्माई देता है, बहुत सारा फाइबर होता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट मैंने धीमी आंच पे इसे भून लिया है हल्का गुलाबी रंग आने तक। अब यहाँ पे मैं देसी घी डाल रही हूँ। देसी घी भी हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, जो हड्डियों में ग्रीस ख़त्म हो जाती है उसे दोबारा से बनाने में मदद करता है। अब इसमें मैं थोड़े से बादाम डाल रही हूँ, आप चाहे तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो पीस में कट किए ताकि लड्डू देखने में अच्छे लगें। आप चाहे तो पाउडर बना के भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे इन बादाम को मुझे फ्राई करना है एक से दो मिनट धीमी आंच पे। साथ ही मैं काजू भी डाल दूँगी दो टुकड़ों में कटे हुए। तो हल्का सा इन्हें भी फ्राई कर लेते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने में। इन लड्डुओं में मैंने बहुत कम ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल किया है तो ज़्यादा खर्चा नहीं होगा। बहुत सारे लोग कहते हैं हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो बहुत ही कम खर्चे वाले लड्डू हैं, ज़्यादा खर्चा आपका नहीं होने वाला है। तो एक से दो मिनट मैंने यहाँ पे इन काजू और बादाम को फ्राई कर लिया है। इसे हम निकाल लेते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे नहीं तो इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है। तो इससे ये काफ़ी क्रंची भी हो जाते हैं, साथ ही लड्डू देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। अब जो बचा हुआ घी है इसके अंदर मैं डालूंगी किशमिश। जो किशमिश होती है वो भी बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए अच्छी होती है, कब्ज़ रहती है आपकी तो आपकी कब्ज़ दूर हो जाएगी और बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे किशमिश को भी हम फ्राई कर लेंगे। इसे एक या दो मिनट में ही ये फूलनी शुरू हो जाती है और जैसे ही ये फूल जाए बस इतना ही फ्राई करना है, उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। एकदम धीमी धीमी आंच पे फ्राई करिएगा, तेज़ आंच पे करेंगे तो जल सकते हैं, इसके सारे न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ पे किशमिश देखिए किस तरह से अंगूर की तरह फूल गई है, इसे हम निकाल लेते हैं।
अब जो बचा हुआ घी है इसके अंदर हमें क्या डालना है, बहुत ही कमाल की चीज़ डालने वाली हूँ, वो है खसखस। दो चम्मच मैं यहाँ पे खसखस डाल रही हूँ और खसखस भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके अंदर। नींद नहीं आती है रात को तो वो भी आनी शुरू हो जाएगी। तो हल्का सा इसे फ्राई करना है और साथ ही मैं इसके ये makhana डाल दूँगी। Makhana मैंने यहाँ पे ज़्यादा लिया है क्योंकि हम मखाने के ही लड्डू बना रहे हैं और मखाने के लड्डू बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, आपकी आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाते हैं, साथ ही इन सर्दियों में आपको गर्माहट भी देंगे। तो यहाँ पे इन्हें हमें हल्का सा इस तरह से फ्राई कर लेना है ताकि ये क्रिस्पी हो जाएं। ये दांतों में चिपकते हैं, इसलिए इन्हें तीन चार मिनट अच्छे से फ्राई करिएगा ताकि ये क्रिस्पी हो जाएं और जब लड्डू आप खाएं तो अच्छा टेस्ट आए। तो अगर आपको घी कम लगे तो एक दो चम्मच इसमें घी और डाल सकते हैं और तीन चार मिनट अच्छे से इन्हें घी में भून लीजिएगा। तो यहाँ पे तीन चार मिनट मैंने इसे भून लिया है और ये जो खसखस रह गई है ना, इसे भी मैं साथ में ही निकाल लेती हूँ। अब फिर से मैंने घी डाला है इसके अंदर और अब यहाँ पे मैं गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। कोई चीनी का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि चीनी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। गुड़ में बहुत सारा आयरन होता है तो खून को बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, खून को साफ़ रखने में भी मदद करता है, डाइजेशन में बहुत ज़्यादा मदद करता है। यहाँ पे हल्का सा पानी हम दो चम्मच इसमें डाल देंगे ताकि गुड़ बहुत ज़्यादा टाइट ना हो जाए। धीमी धीमी आंच पे इस तरह से इसे पकाएंगे ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए, पिघल जाए। बस बहुत ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इतना ही पकाना है कि गुड़ हमारा आसानी से पिघल जाए। बहुत ज़्यादा पका देंगे तो ये फिर टाइट होना शुरू हो जाएगा। धीमी धीमी आंच पे इस तरह से पकाना है, फिर इसमें झाग आने शुरू हो जाएंगे और इस स्टेज पे आपको गैस को बंद कर देना है। बस इससे ज़्यादा पकाएंगे तो दिक्कत आ सकती है। बस इतना ही पकाना है, झाग आने शुरू हो गए, गैस को बंद कर दीजिए। अब यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार लिया लिया है जिसके अंदर मैं ये makhana डालने वाली हूँ और मखाने को हमें यहाँ पे पीसना है। साथ ही मैंने खसखस भी डाल दिया है और यहाँ पे जो तिल हमने भून के रखे थे ये तिल भी डाल देंगे और सारे तिल मैं यहाँ नहीं डालूंगी, थोड़े से साबुत बचा लेंगे। अब इसे हम पीस लेंगे। आप चाहे तो बारीक पाउडर बना सकते हैं, पर यहाँ पे मैं इसे हल्का दरदरा पीस रही हूँ। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, मैंने हल्का सा मोटा मोटा पीसा है, ज़्यादा नहीं पीसा है। आप चाहे तो इसे बारीक पाउडर भी बना सकते हैं। तो इसे मैं एक बड़े बाउल में निकाल लेती हूँ जिसमें हम लड्डू बनाएंगे। तो ये सारा पाउडर मैंने बाउल में निकाल लिया है और बाकी की चीज़ें भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे जो हमने तिल बचा के रखा था वो तिल मैं इसमें ऐड कर देती हूँ।
साथ ही ये जो काजू, बादाम, किशमिश हमने फ्राई करके रखे थे, ये भी डाल देंगे। और ये जो घी लगा हुआ है ना, ये भी वेस्ट नहीं करेंगे, इसे भी हम निकाल लेते हैं इस तरह से। तो ये सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं, इसे मिक्स कर देंगे। अब इसमें कुछ चीज़ें हम और मिलाएंगे। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं यहाँ पे मिला रही हूँ वो है अदरक का पाउडर, जिसे dry ginger powder भी बोला जाता है। और ये जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही अच्छा होता है, साथ ही गर्माई भी देता है और सर्दी जुकाम से भी बचाता है। अब जो गुड़ का हमने सिरप बना के रखा था, चाशनी बना के रखी थी, वो इसमें थोड़ी-थोड़ी डालते जाएंगे। अभी वो गर्म है इसलिए मैं यहाँ पे चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ इसे मिलाने के लिए। हाथ मत लगाइएगा क्योंकि अभी गुड़ काफ़ी गर्म है। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें गुड़ मिला देंगे। अब ये मैं सारा गुड़ इसके अंदर डाल देती हूँ। ये देखिए जितना भी था, मैंने करीब 200 ग्राम गुड़ लिया था, उसे छोटे टुकड़ों में तोड़ के उससे चाशनी बनाई है। तो इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और इतना काफ़ी है। और जो इसका मीठा है परफेक्ट होता है, इससे ज़्यादा गुड़ की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हो सकता है अगर वेट में आपने कम ज़्यादा चीज़ें कर दी हैं तो आपको थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है गुड़ की, पर मैंने जब डाला तो एकदम परफेक्ट था। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कहीं से भी पाउडर सूखा ना रहे। ये देखिए किस तरह से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। और इन लड्डुओं को आपको गरम-गरम में ही बनाना है। जब डायरेक्ट आप इस तरह से लड्डू बनाएंगे तो ये नहीं बनते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ क्या ट्रिक इस्तेमाल करनी है। इस तरह से बनाएंगे तो हाथ में जो है ना ये मिक्सचर चिपकता है। तो आपको क्या करना है, हाथों को पानी से गीला करना है हर बार लड्डू बनाते टाइम। और जो लड्डू हैं वो बहुत ही आसानी से बंधने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जब आप हाथ गीला कर लेते हैं तो जो गुड़ है वो आपके हाथों में नहीं चिपकता है। तो इस तरह से आपको दबा दबा कर लड्डू तैयार कर लेने हैं। और ध्यान रखिएगा मिक्सचर बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, नहीं तो गुड़ फिर जमना शुरू हो जाता है। तो थोड़ा गरम-गरम रहे तभी आपको लड्डू बनाने हैं और बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाते हैं। बस इस तरह से आपको सारे लड्डू तैयार कर लेने हैं। तो मैं यहाँ पे सारे लड्डू आपको तैयार करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं और कितने बढ़िया लड्डू तैयार हुए हैं। कैल्शियम भर भर कर है इन लड्डुओं में, सर्दियों से भी बचाएंगे, कमज़ोरी, थकान, खून की कमी रहती है दूर करेंगे, हड्डियों का दर्द कैसा भी हो उसे दूर करेंगे, आपके बीपी को कंट्रोल करेंगे। बहुत ही अच्छे लड्डू हैं और कोई भी इसे खा सकता है, बच्चे हों या बड़े, सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे लड्डू हैं। इम्यूनिटी बूस्टर हैं और एकदम सॉफ्ट लड्डू हैं। यहाँ तक कि जो बुजुर्ग है वो भी इसे आसानी से खा सकते हैं। तो एक लड्डू डेली अपनी डाइट में शामिल करिए और फिर देखिए कैसा रिजल्ट मिलता है। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।